नमस्कार गुट्टी की पोठली में आप सभी का हार्दिक स्वागत है आज में आपके लिए जीरो एक और तो नमबर काना जी की क्रोशे से बनी ड्रेस लेकर आए हूँ ड्रेस में 10 कलियां बनेंगी और चोली में एक बटन भी लगाया है आप चाहे ये साइड आगे कर ले चाहे दूसरी साइड आगे कर ले जैसे आपको ठीक लगे आप वही साइड आगे कीजिए तो आएए अब हम अपनी क्रोशे की ड्रेस मनाने शुर करते हैं और वीडियो श कर ले साद मी बेल आइकन को भी प्रेस करते हैं ताकि मैं कोई भी न्यू विडियो अपलोड करों उसकी नोटिफिकेशन आप सब्登録 सके वीडियो को लाइक चेयर करें कमेंट्स चुरूर करें क्योंकि वीडियो को लाइक करना चेयर करना कुमेंट्स करना और चैनल को सब्स के लिए है सी के साथ क्रोशिय आपको अपनी उन की अनुसार लेना है मैं यहां पर 3 mm का क्रोशिय इस्तिमाल कर रहे हूं सबसे पहले हम एक बिल्कुल सी नॉट बना लेंगे क्योंकि हमको नॉट ही बनानी है आपको जितने सिंपल तरीके से आई आप उसी तरीके से एक लगा कर यहां से काउंट करते हुए हम चौधा चेन बनाएंगे एक दो तीन चार पांच शे साथ आठ नुव दस ज्यारा बारा तेरा चौध है चौध है चौध है चेन बनाकर तीन चेन और बनाएंगे एक दो तीन टोटर चेन हो गई है 17 यहां से हम 3 चेन छोड़ेंगे एक दो और तीन और इस चेन से फोर्थ चेन से हम एक डबल क्रोशेट बनाएंगे और अपनी हर next chain से एक double crochet बनाती हुए हम अपने इस round में 14 double crochet को बना कर complete करेंगे यहाँ पर हमने अपनी 14 double crochet को बना कर complete कर लिया है तीन chain बनाएंगे एक, दो, तीन साइड को चेंज कर लिएंगे, next row बना रहे हैं, next row बनाने के लिए हम इस जो first chain है इसको छोड़ देंगे और अपनी second chain से दो double crochet बनाएंगे एक और इसी space से ही हम दूसरा double crochet बनाएंगे फिर से अपनी next chain से यहाँ से दो double crochet बनाएंगे और इसी तरह से बनाते हुए यह round complete करेंगे, starting में भी हमने एक double crochet बनाया है, last में भी हम एक double crochet बनाएंगे, बीच की हर chain के उपर हम दो-दो double crochet बनाते हुए complete करेंगे, इसी तरह से बनाते हुए हमने अपने इस round को complete कर लिया है, और last में हम एक double crochet बनाएंगे, और इसी के साथ इसको खींच के, इसमें से हम अपने गोले को धाके को निकाल देंगे, धाके को हम काटेंगे नहीं, second round complete होने के पाद मेरे पास room में 28 double crochet है, अब हम यहाँ पर अपनी white color से बनाना स्टार्ट करेंगे, वो निचे से third chain count करते हुए, बिल्कुल यहाँ से हम अपने white color से बनाना स्टार्ट करेंगे, यहाँ पर हम दो chain बनाएंगे, एक और दो chain बनाएंगे और एक सिंगल क्रोशेट बना लेंगे, एक सिंगल क्रोशेट यह हो गया, एक यह हो गया, तो एक सिंगल क्रोशेट और तीन सिंगल क्रोशेट हो गए, एक दो और तीन और नेक्स्ट जो सिंगल क्रोशेट है, चेन है वहां से हम तो डबल क्रोशेट इकठे मनाएंगे अब हमको रिपीट क्या करना है तीन सिंगल क्रोशेट एक दो कि तीन और जो नेक्स्ट ये स्पेस है यहां से हम अपने तो सिंगल क्रोशेट नेंगे एक और तो बस इसी तरीके से बनाते हुए हम अपने इस सारे राउंड को कम्प्लीट करेंगे लास्ट का सिंगल क्रोशेट हम स्टार्ट तो वाइट था किसी करेंगे लेकिन उसको कम्प्लीट हम ला था किसी करेंगे आपर हम तीन चेन बनाएंगे एक, दो, तीन साइड को चेंज कर लेंगे अपनी फर्स्ट चेन को छोड़ते हुए यहां से नेक्स्ट से हम पांच, चार डबल क्रोशेट बनाएंगे हर चेन से एक डबल क्रोशेट लेंगे एक, दो, तीन, चार डबल क्रोशेट ले लिए तो यहां पर हमारे पांच डबल क्रोशेट बन गए एक, दो, तीन, चार, पांच, डबल क्रोशेट की त्यारी करेंगे और साथ चेन छोड़ेंगे यहां से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ्वी चेन से हम तस डबल क्रोशेट बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस दस डबल क्रोशेट बनाने के बाद डबल क्रोशेट के त्यारी कर लेंगे और साथ चेन यहां से छोड़ेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ आठ्वी चेन से हम पाँच डबल क्रोशेट बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, और एक पाँच, बिल्कुल पराबर हमारा चेन आई है अब हम यहां पर हमने अपनी चोली की उपर की साइट बना ली है अब हम इसके नीचे के डिजाइन को बनाना स्टार्ट करेंगे तो उसके लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले हम इसको इसके साथ जोड लेंगे इसको इस तरीके से जोडेंगे, ऐसे करके ऐसे करके ना, फिर इसको हम जोडेंगे slip stitch के साथ इसको हम यहां पर जोड़ देंगे यहां पर हमने इसको इसके साथ जोड़ दिया है एक chain बनाएंगे और यहां पर मैं एक marker लगा लूँगी ताकि मुझे पता चले कि मैंने अपने round को complete कर लिया है और यहां से अब मैं अपनी हर एक chain के उपर से चाहे एक single crochet बना लूँगे और बस इसी तरह से पहले हम अपने इस round को बना कर complete कर लिया है इसी तरह से बनाते हुए हमने यहां पर अपने single crochet वाले round को complete कर लिया है और single crochet वाले round में हमारे 20 single crochet बन कर आए है और इसको हम यहां पर अपने single crochet के साथ जोड़ देंगे अब यहां से हम अपने घेरे को स्टार्ट करेंगे तीन double crochet तीन chain एक दो तीन और अपनी next chain से एक chain यह हो गई एक chain यह ने next chain में हम दो double crochet करेंगे एक और तो एक chain हमें repeat क्या करना है एक chain में एक double crochet एक chain में दो double crochet और एक chain निचे से कोई chain skip नहीं करेंगे एक chain दो double crochet एक दो और एक chain बस इसी तरहां से बनाते हुए हम अपने इस round को complete करेंगे और इस round में इस तरहां की 10 कलियां बनकर त्यार होंगी आप count कर लेना कली एक भी कामियां जाता नहीं होनी चाहिए वरना हमारा डिजाइन उपर जाकर खराब हुजेगा बस इसी डिजाइन को हम repeat करेंगे ते हुए हमने अपने इस round को complete कर लिया है मेरे पास यहाँ पर दो chain बची हुई है यहाँ और बाक्य का आप देख लीजे सारी chain बिल्कुल बराबर आई है एक भी chain हमारी कामियां जाता नहीं हुई है और कलियां भी हमारी 10 बनकर आई है पहले एक double crochet फिर नेक्स्ट चेन से दो डबल क्रोशेट बनाने के बाद यहाँ पर आपको एक chain बनानी है जो मैं बनाना भूल गई हूँ इसको हम अपनी इस chain के साथ जोट लेंगे यहाँ पर आप दो chain बनाओ या तीन chain एक ही बात है जैसे आपका हाथ पेटा हो ना आप उतनी chain बनाकर डिजाइन को बनाना स्टार्ट करना ना बनाने के बाद फर्स्ट डबल क्रोशेट एक डबल क्रोशेट हम यहाँ से लेंगे अपनी फर्स्ट चीन से और नेक्स्ट चीन से दो डबल क्रोशेट एक और तो एक चीन हमको रिपीट क्या करना है एक चीन के उपर एक डबल क्रोशेट के उपर पहले एक डबल 2 तीन 1 Tel 3 और इसि के उपर एक डपल क्रोशेट और एक चेन पिछली बार शार निचेंट तीन डपल क्रोशेट थे अब हम शार डपल क्रोशेट बनते छले जाएएंगे एक बार नेरा में आपके सामने औरपना रही हूं एक double crochet दो double crochet और next स्पेस से दो double crochet इकट्थे एक और तो एक चेंड बस इसी तरह से बनाते हुए हम अपने इस को प्रिपले करेंगे यहां पर हम ने अपने इस राउंड को के लिया और यहां पर हम इसी को सिंगर्व प्रोशेट暴ी स्लिप स्टीच के साध्लिक ऐर है यहां से फिर्सेट थों आर है यहां पर एक तो थील पूर इसमें दो रपल ग्रोशेट में एक दो तीन और थर्ड स्पेस से यहां से हमें दो बार डबल क्रोशेट लेना है और एक छेन और हमें रिपीट क्या करना है इस चार डबल क्रोशेट के उपर पाँच डबल क्रोशेट बनाने है पहले तीन डबल क्रोशेट के उपर तीन डबल क्रोशेट बनेंगे और नेक्स्ट वाले के उपर दो डबल क्रोशेट बनेंगे तो टोटल पाँच डबल क्रोशेट हो जाएंगे एक, दो, तीन, चार, और पाँच, और एक चीन बनाकर बस इसे डिजाइन को हम लगाता रिपीट करके इस राउंड को कम्प्लीट करेंगे इसी तरह से बनाते हुए हमने अपना ये राउंड कम्प्लीट कर लिया है बस अब हम इसको यहाँ पर चोड़ देंगे, स्लिप स्टीच के साँ चोड़ देंगे यहाँ पर हम तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन और अपनी एक एक स्पेस पर एक एक चेन पर पहले एक एक डबल क्रोशेट बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, और लास्ट स्पेस पर हमेशा दो डबल क्रोशेट बनाते हैं इस राउंड में भी हम लास्ट चेन में दो डबल क्रोशेट बनाएंगे और इस स्पेस पर हम एक डबल क्रोशेट बनाएंगे, चेन नहीं बनाएंगे तो इस बार हम repeat क्या करेंगे हर एक double crochet के उपर हर एक chain के उपर एक एक double crochet और जो हम last की space मर दो double crochet मनाते थे वो हम as itis ही बनाते रहेंगे बस इसी तारहा से बनाते हुए हम अपनी सारे के सारे round को complete करेंगे इसी तरीके से बनाते हुए हमने अपने इस round को complete कर लिया है और last में हम इसको अपनी chain के साथ slip stitch के साथ जोड़ देंगे अब हम यहां से slip stitch के साथ जोड़ने के साथ हम यहां पर दो chain बनाएंगे एक दो दो chain बनाने के साथ हर एक double crochet के बनाएंगे ऐसा हम चार बार बनाएंगे एक दो तीन और एक चार तो double crochet हो गाएं पांच एक दो तीन चार पांच और चार चेंगे एक दो तीन चार यहां से हम अपने डिसाइन को बनाना, रिपीट करेंगे, पाँच डबल क्रोशेट, एक चेन के उपर, एक डबल क्रोशेट, एक, दो, तीन, चार, पाँच, चार चेन, एक, दो, तीन, चार, और यहां से हम दो स्पेस छोड़ेंगे, एक और दो, और यहां से फिर से काउंट करते हुए, पाँच डबल क्रोशेट और चार चेन बनाते हुए, हम अपने इस राउंड को बनाकर कम्प्लिट करेंगे, यहां पर हमने अपने सारे राउंड को बनाकर कम्प्लिट कर लिया है, डबल क्रोशेट की उपार वाली चेन है, यहां से हम वाइट थाके को लगाएंगे, इस तरीके से, सबसे पहले एक चेन बनाएंगे, और यहां पर हम तीन सिंगल क्रोशेट बनाएंगे, एक एक चेन के उपर, एक, दो, तीन, तीन सिंगल क्रोशेट बनाने के बाद, यहां पर हम आठ डबल क्रोशेट बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, आठ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, और फर्स्ट चेन छोड़कर, इस चेन के, फर्स्ट डबल क्रोशेट की चेन को छोड़कर, आगे वाले डबल क्रोशेट की चेन के उपर से, तीन सिंगल क्रोशेट बनाएंगे, एक, दो, तीन, और फिर से हम इसी स्पीस पर आठ डबल क्रोशेट बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, आठ डबर क्रोशेट बनाकर फिर से पहली चेन के उपर का सिंगल क्रोशेट चोड़ते हुए आगे वाली चेन से तीन सिंगल क्रोशेट बनाएंगे एक एक चेन के उपर एक एक सिंगल क्रोशेट बनाते हुए इस राउंड को हम इसी तरीके से कम्प्रीट कि इसी तरह से बनाते हुए हमने अपने इस सारे राउंड को कम्प्रिट कर लिया है और यहां पर मैं इसको कि स्लिप स्लिच के साथ जोड दूंगे और यहां पर एक चेन बनाकर जोर से खींच दूंगे और थाके को थाके को हम काट देंगे और इसी फंदी को हम जोर से खींच के टाइट करके बंद करतेंगे अब हम अपनी लास्ट राउंड को बना रहे हैं लास्ट राउंड को बनाने के लिए हम यहां से स्टार्ट करेंगे यह जो इस तरह के हमने आठ बनाए थे न यहां से स्टार्ट करे यहां पर पहले हम 3 chain मनाएंगे 1-2-3 एक चेंड एक चेंड एक च्छार चेंड बनाएंगे 3 chain हमारी एक डॉच्छेट की है एक चेंड हमारी एक डबल क्रोशेट और बना लेंगे, एक चीन और नेक्स्ट वाले डबल क्रोशेट के उपर से एक चीन हम फिर से बना लेगे, चाहर डबल क्रोशेट बनाने के बाद, तीन चीन, एक, दो, तीन और यह जो उपर वाली chain के दो आगे की chain है न यहां से हम इसको जोड़ देंगे slip stitch के साथ एक chain बनाएंगे और फिर हम आगे का double crochet बनाना start करेंगे फिर से एक chain एक double crochet एक chain एक double crochet बनाएंगे अब इसके बाद हमको chain नहीं बनानी double crochet बनाएंगे यह वाली जो हमारी chain है यह first लाल रंग की जो हमारा double crochet है इसके उपर हम एक बाड़े वाला double crochet बनाएंगे इस तरीके से पहले इसको बना लेंगे फिर इन दोनों को एकठा बनाएंगे और फिर लास्ट में ऐसी इस तरीके से यह double crochet थोड़ा सा लंबा हो जाएगा तब ही हमारा नीचे का वाइट कलर का डिजाइन नजर आएगा यहां से फिर से इस तरीके से लेंगे इस तरीके से हमारा नीचे का वाइट कलर का डिजाइन नजर आएगा अब यहां पर हमने चेन नहीं बनाने यहां से हम एक डपल क्रूशेट एक चीन फिर से एक टपल क्रूशेट एक चीन एक टपल क्रूशेट एक चीन एक टपल क्रूशेट चार डबल क्रोशेट बना लिए एक तो तीन चार तीन चेन एक दो तीन और इसको हम यहीं पर ही दो चेन से जोड़तेंगे एक चेन बनाएंगे और फिर से आगे वाले चार डबल क्रोशेट से एक एक डबल क्रोशेट लेंगे एक एक हम चेन बनाएंगे कि बना लिया अब हम इसी चीज को फिर से बनाएंगे अब ये डबल क्रूचेट बनानी के बादंड चीन नहीं बनानी के आपनी नीचे वाले लाज डबल क्रोशेट से आखे से फ्रंट से डबल क्रोशेट बनाएंगे इस तरीके का लंबा करते हुए हमको डबल क्रोशेट बनाना है बस इसी तरह से बनाते हुए हम अपने डिजाइन को को रिपीट करके कम्प्रीट कर लेंगे इसी तरीके से बनाते हुए मैंने अपना ये वाला राउंद पिलकुल कम्प्रीट कर लिया है और धाकी को मैंने काट दिया है धाकी को मैंने काट रखा है और सुई में डाल रखा है अब हम इसको आपस भी जोड़ेंगे कैसे जोडने के लिए हम अपनी ये वली जो हमारा चेन है यहां से इस तरहां से हम सुई को डालेंगे और बहुत टाइट नहीं कीचेंगे बस इतना सा टाइट करेंगे और अपनी इस चेन के तीसरी चेन से एक दो तीन इस चेन से इस तरीके से हम लेंगे और यहां से हम इस तरीके से उपर से डाल कर, बैक सैड के और निकाल लेंगे इस तरीके से कहें पता नहीं चलेगा, कि हमने अपना ये डिसाइन कहां से स्टार्ट किया है, और कहां पर आके हमने इसको खतम कर थिया है और बस अब हम इसको निसुई की मदद से ही बैक साइट पर ले जाकर पक्का करतेंगे अच्छे सी पक्का करके थागे को हम काट देंगे और इसी के साथ ही हमारे चोली और खेरा उशाक जो है वो बनकर बिल्कु त्यार हो गई है ट्रेस कम्प्लीट हो जाने के बाद जितने भी हमारे थागे लटक रहे हैं इनको हम सुई की मदद से अंदर करके कैंची से काट देंगे फिर हम अपने चोली की साइट पर वाइट कलर से बाउंटरी करनी स्टार्ट करेंगे अब हम अपनी वाइट थागे से चोली की बाउंडरी करेंगे पिल्कुल इसी स्पेस से एक चेन बनाएंगे और एक टबल क्रोशेट से हम दो सिंगल क्रोशेट बनाएंगे एक और दो और दो सिंगल क्रोशेट हम अपनी वाइट चेन की बाउंडरी से बनाएंगे एक दो तपल क्रोशेट से दो सिंगल क्रोशेट बनाएंगे एक और तो अब हम यहां पर तीन चेन बनाएंगे एक दो और तीन यह तीन चेन हमें इसी साइड बनानी है दूसरी साइड नहीं बनानी और इसको सिंगल क्रोशेट के साथ यहां पर हम चोड़ देंगे अब यहाँ पर हमारा किनारा आगया है किनारे में हम 6 सिंगल क्रोशेट बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे किनारा है इसको राउंड करने के लिए हम 6 सिंगल क्रोशेट बनाएंगे अब यहाँ पर हम एक गैप छोड़ेंगे एक स्पेस छोड़ेंगे और नेक्स्ट कैप में तो सिंगल क्रोशेट एक और तो इसी तरह से हमको बनाना है एक, एक, गैप हम छोड़ते चले जाएंगे औ और एक-एक कैप में हम अपना दो-दो सिंगल क्रोशेट बनाते हुए हम अपने गले के राउंड को कम्प्लीट करेंगे. यहाँ पर हम अपने बिल्कुल किनारे पर पहुँच गए हैं और किनारे से हम 6 भर सिंगल क्रोशेट बनाएंगे. दो, तीन, चार, पांच और छेट और इस साइड हम तीन चेन नहीं बनाएंगे. अपने नेक्स्ट सिंगल क्रोशेट से दो डबल क्रोशेट एक, दो. फिर से अपने नेक्स्ट डबल क्रोशेट से दो सिंगल क्रोशेट और नेक्स्ट डबल क्रोशेट से दो सिंगल क्रोशेट बनाते हुए, हम अपने इस राउंड को कम्प्लीट करें. यहां पर मैं धागे को लंबा रखकर काट दूगी और यह जो मिना अच्छी का फ़ंदा है इसको मैं खींच के अपनी चेन को बंद करदूगी और धागे को सुई में टाड कर शोली की चेन वाली साइड को उपर रखकर दूसरी साइड को नीचे रखकर इसको हम यहां पर पक्का करतेंगे यहां पर हमने अपनी ड्रेस को बना कर पिल्कूल कम्प्लीट कर लिया है बस अब हमको एक इसके उपर बटन लगाना है जिस साइड हमने चेन बनाई है वो साइड उपर है और जिस साइड चेन तीन चेन नहीं बनाई है उस साइड हमको एक बटन लगाना पर मैंने बटन लगा कर चोली को बंद कर दिया है आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा पताने का तरीका कैसा लगा प्लीज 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 हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जुरूर बताएगा वीडियो पनाने में अगर कोई गलती हो गई हो तो प्लीज आप हमें कमेंट करके जुरूर बताना क्योंकि अपनी गलती इंसान को खुद कभी भी पता नहीं चलती है जल्दी ही मिलेंगे एक और वीडियो के साथ तब तक के लिए देखते रहिए तक की पोटली नमस्कार धन्यवाद